Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ डिटेल रिव्यू जो कि गाड़ी रहने वाली है ऑल new alcazar. वेरिएंट की बात करूँ, वेरिएंट रहने वाला आपका बेस वेरिएंट जो कि काफ़ी ज़्यादा value for money varient है। कैसे क्या है वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं बात करूँ इसके फ्रंट लुक की। फ्रंट लुक कुछ इस टाइप का रहने वाला है और अभी जो सामने खड़ी है वाइट कलर में रहने वाली है। इसके फ्रंट लुक की बात करूँ तो इसमें आपको कनेक्टेड डीआरएल्स मिल जाएंगी जो कि कुछ एच शेप में रहने वाली हैं और एक काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगती हैं फ्रंट से देखेंगे आप तो। एंड नीचे साइड देखेंगे हेडलैम्प्स, हेडलैम्प जो कि एलईडी सेटअप सेटअप रहने वाला है जो कि आपकी टॉप एंड तक सेम रहने, रहने वाली है हेडलैम्प्स। इस साइड आप देखेंगे पियानो ब्लैक फिनिश में आपको ग्रिल्स मिल जाएंगी, ये देखिए ये काफ़ी सुंदर लग रही हैं। एंड नीचे की साइड आपको सिल्वर कलर की स्किप प्लेट मिल जाएगी जो कि आपके अंडर बॉडी स्क्रैचेस से प्रोटेक्ट करेगी। इधर की साइड आप देखेंगे hyundai का आपको लोगो मिल जाएगा। एंड चलिए अब चलते हैं इसके साइड के लुक में। साइड का लुक कुछ इस टाइप का रहने वाला है। इसमें आपको 17 इंच के अलॉय मिल जाएंगे जो कि base model में ही अलॉय आने वाले हैं। टायर प्रोफाइल की बात करूं 215 60 आर 17 की टायर प्रोफाइल लेने वाली है और इसमें आपको डिस्क ब्रेक चारों टायर में मिल जाएगी क्योंकि। एंड साइड की बात करूं तो साइड मिरर आपको बॉडी कलर पेंटेड मिलेंगे और इंडिकेटर के साथ मिल जाएंगे और आपके इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल दोनों ही आ जाएंगे। इसमें आपको पैडल लैम्प नहीं मिलेगी। एंड इस साइड बात करूं डोर हैंडल्स की, डोर हैंडल्स बॉडी कलर मिलने वाले हैं एंड आपको रिक्वेस्ट सेंसर के साथ आ जाएंगे। ये देखिए, ये आपकी लॉक हो गई है, ये अनलॉक हो गई है। टॉप मॉडल में आपको डिजिटल की मिल जाएगी बट इसमें आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूं जो कि 200 एम एम का रहने वाला है और साइड में भी आपको स्किप, स्किप प्लेट मिल जाएगी, साइड के स्क्रैचेस वगैरह प्रोटेक्ट करेगी काफ़ी ज़्यादा। ऊपर की साइड बात करूं रूफ रेल्स मिल जाएंगी जो कि आपकी रूफ रेल्स हाइट काफ़ी इंक्रीज़ करती हैं इससे एंड लुक इनहेंस होता है, ये देखिए। एंड पीछे की साइड बात करूं तो पीछे की साइड ये देख सकते हैं आप, ऑल फोर डिस्क मिल जाएंगी जैसे कि आपको। एंड ऊपर की साइड सनरूफ वगैरह आपको इसमें नहीं मिलेगा, एंटीना मिल जाएगा स्टिक वाला, नॉर्मल जो एंटीना आता है वो। एंड बैक का लुक की बात करूं जो कि ये देखिए, बाहर से देखने में कोई कह नहीं पाएगा कि ये base model है क्योंकि आपको इसमें काम के सारे फीचर्स मिल रहे हैं। पीछे की साइड आपको कनेक्टेड टेल लैंप्स मिल जाएंगी जो कि टॉप एंड की तरह सेम मिलेंगी। एंड इस साइड आप देखेंगे तो आपका डिफॉगर मिल जाएगा, इस साइड आपको वाइपर भी मिल जाएगा, hyundai का लोगो मिल जाएगा। इस साइड देखेंगे आप तो टर्बो की बैचिंग मिल जाएगी क्योंकि इसमें 1.5 का टर्बो इंजन आता है और 1.5 का डीजल इंजन भी आता है। ये देखिए पीछे की साइड आपको फोर सेंसर्स मिल जाएंगे कुछ इस तरह के हैं। एंड ये आपको रिफ्लेक्टर मिल जाएगी, ये कोई लाइट नहीं है। एंड इस साइड देखेंगे आप तो आपका ये देखिए एग्जॉस्ट मिल जाएगा, ये डुअल एग्जॉस्ट उसमें मिल जाएगा।
चलिए अब इस साइड की बात करूँ तो इस साइड आपको सेम इसी तरह का लुक रहने वाला है। ये देखिए, अब चलते हैं इसका इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर में चलने से पहले मैं इसकी की दिखाता हूँ। की जो है गाइस कुछ इस टाइप की रहने वाली है, जो कि आपकी टॉप एंड तक सेम की इसी तरह की है। इसमें आपका लॉक अनलॉक होल्ड करके रखेंगे तो आपकी कार का इंजन स्टार्ट हो जाएगा। इसको होल्ड करके रखेंगे तो आपका बूट का लॉक ओपन हो जाएगा, बट आपको खोलना मैनुअली पड़ेगा। चलिए अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। ये देखिए इंटीरियर की बात करूं जो कि आपका डुअल टोन में इंटीरियर रहने वाला है और ये आपको काफ़ी सुंदर लग रहा है इंटीरियर, जो कि टॉप एंड तक सेम इंटीरियर रहने वाला है इस कलर में ही। एंड इस साइड बात करूं डोर, ड्राइवर साइड डोर की, तो जो कि आपको चारों पावर विंडोज़ मिल जाएंगी। एंड इधर की साइड आपका लॉक अनलॉक का दिया गया है, ये आपका साइड मिरर फोल्ड का दिया है। ये देखिए base model में ही ये आपका यहाँ से इलेक्ट्रिकली साइड मिरर एडजस्ट हो जाएगा। एंड इधर की साइड थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा। एंड इधर की साइड नीचे की साइड देखेंगे आपका तो बॉटल स्पेस मिल जाएगा। ये देखिए। चलिए अब चलते हैं इंटीरियर में। इंटीरियर में चलने से पहले मैं दिखाता हूँ इसकी सीट्स। ये देखिए सीट्स जो इसमें रहने वाली है base model में वो फैब्रिक मिलेंगी। ये देखिए कुछ इस टाइप की सीट्स हैं, कलर सेम रहेगा बट सीट आपको फैब्रिक मिल जाएंगी। टॉप एंड में आपको लेदराइट सीट्स मिल जाएंगी। और ये आपकी हाइट एडजस्टेबल के साथ आएगी, जो कि मैनुअली हाइट एडजस्ट होगी इसमें। एंड आगे पीछे भी आप कर सकते हैं मैनुअली। चलिए अब चलते हैं इसके इंटीरियर में। इंटीरियर की बात करूं जो कि आपको एक चीज़ मिसिंग लग रही होगी, ये सिस्टम। आपको बस बेस में सिस्टम नहीं आ रहा, बाकी आपको सब कुछ मिल रहा है, काम की जो भी चीज़ें होती हैं। आप कहेंगे सनरूफ नहीं मिल रहा है, बट सनरूफ इतना ज़्यादा नीड नहीं होता है। मेन होता है सिस्टम, जो कि आपको बस एक चीज़ नहीं मिल रही है, बाकी सब मिल रहा है। सिस्टम आप लगवा सकते हैं कंपनी से या आफ्टर मार्केट, जैसे भी आप लगवाना चाहें आप लगवा सकते हैं। एंड इस साइड बात करूँ स्टीयरिंग की, जो कि स्टीयरिंग कुछ इस टाइप पे रहने वाला है, डी कट स्टीयरिंग है। और इस साइड आपको स्पीडोमीटर के पहले उसे ऑन कर लेते हैं। ये देखिए कुछ इस टाइप का रहने वाला है। एंड इसके जो इसकी बात करूँ, पहले इसे बंद कर लेते हैं। एंड इसके स्पीडोमीटर की बात करूँ जो कि आपका डिजिटल रहने वाला है, थोड़ा थोड़ा आपका वेन्यू से मैच कर रहा है, क्योंकि टॉप एंड में एंड बेस में आपका स्पीडोमीटर डिफरेंट हो जाएगा, रहेगा डिजिटली बट थोड़े थीम वगैरह इसमें चेंज हो जाएंगी, जो कि कुछ इस टाइप का रहने वाला है, सेम आपका वेन्यू की तरह। एंड इस, इस स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स की बात करूँ, इस साइड आपको क्योंकि सिस्टम नहीं है, इसमें सिस्टम के कंट्रोल्स नहीं मिलेंगे। एंड स्पीडोमीटर के सारे के सारे कंट्रोल मिल जाएंगे। ये आपका क्रूज़ कंट्रोल का दिया गया है, ये देखिए क्रूज़ कंट्रोल का दिया गया है। यहाँ से आप स्पीडोमीटर के ये देखिए साइड कर सकते हैं। एंड इस साइड देखेंगे तो इस साइड आपको पुश बटन स्टार्ट मिल जाएगा। मैं दिखाता हूँ यहाँ से, ये देखिए पुश बटन स्टार्ट यहाँ से मिल जाएगा आपको। ये देखिए पुश बटन स्टार्ट मिल जाएगा।
ये आपका आइडल स्टार्ट स्टॉप का दिया गया है, यहाँ से आप बंद कर सकते हैं। यहाँ से ट्रैक्शन आप बाय डिफ़ॉल्ट जो ऑन आता है वो आप ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से आप लाइट्स के कंट्रोल सेट कर सकते हैं। एंड अब चलते हैं इधर की साइड। इधर की साइड आपको सिस्टम वगैरह कुछ मिलेगा नहीं, तो यहाँ खाली सा स्पेस मिल जाएगा। नीचे की साइड बात करूँ तो आपको एसी मिल जाएगा, जो कि आपका डुअल जोन एसी रहने वाला है base model में ही। टॉप एंड में भी आपको डुअल जोन एसी आता है एंड बेस में भी आपको डुअल जोन एसी आने वाला है। ये देखिए इस साइड बात करूँ थोड़ा सा आपको स्पेस मिल जाएगा। ये देखिए वायरलेस चार्जिंग इसमें नहीं मिलेगी एंड बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। इस साइड आपको टाइप सी का पोर्ट जो कि आप चार्ज कर सकते हैं आईफोन वगैरह। एंड ये जो दिया गया है यहाँ पे लाइट आती है जो कि आपको वायरलेस चार्जिंग की दी गई होती है। एंड इसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा जो कि सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन रहने वाला है। इंजन आपको सेम टर्बो इंजन मिलने वाला है, बट इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन दिया गया है, जो कि इसमें मैनुअल आता है। टॉप टॉप में आपका ऑटोमेटिक मिल जाएगा अपर वेरिएंट्स में। एंड इधर की साइड आपको ये देखिए सेंटर में आपको इसमें थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा, ये नॉर्मल ही है, कोल्ड वगैरह नहीं है। एंड इस साइड बात करूँ, ये देखिए ग्लव बॉक्स जो कि आपका कोल्ड रहने वाला है। ये देखिए कोल्ड ग्लव बॉक्स मिल जाएगा। एंड इधर की साइड थोड़ा सा आपको स्पेस मिल जाएगा। इस साइड बात करूँ तो आपका सेम रहने वाला है, कलर वगैरह थीम वगैरह सब कुछ सेम, पावर विंडो वगैरह मिल जाएगी। ऊपर की साइड देखेंगे तो आपको ये देखिए लाइट्स मिल जाएंगी। ये देखिए ये base model में भी आपको वाइट लाइट मिल रही है, येलो वगैरह नहीं मिलेंगी, वाइट लाइट ही मिल जाएंगी इस तरह। एंड ये आपको सनग्लास होल्डर मिल जाएगा। इस साइड देखेंगे तो आपको कोई मिरर वगैरह नहीं है, टिकट होल्डर मिल जाएगा। इस साइड आपको मिरर मिल जाएगा। ऊपर आपको सनरूफ नहीं दिया गया है base model में, ये देखिए। एंड इसे सनरूफ नहीं दिया है तो हाइट भी काफ़ी ऊंची ऊंची सी लग रही है, मतलब हेड स्पेस काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। ये देखिए, देख रहे हैं आप, काफ़ी ज़्यादा हेड स्पेस मिल रहा है। ये देखिए अब चलते हैं इसके सेकंड रो में। सेकंड रो का दिखाता हूँ। ये देखिए आपका जो सेकंड रो का डोर है कुछ इस टाइप का रहने वाला है, रियर का डोर, जो कि ये देखिए इस साइड आपको विंडो कर्टेन मिल जाएगा base model में ही। एंड यहाँ थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा। ये आपका पावर विंडो के कंट्रोल दिए गए हैं बटन। एंड इधर की साइड आपको बॉटल स्पेस मिल जाएगा। इंटीरियर दिखाता हूँ, ये देखिए कुछ इस टाइप का रह रहा है इंटीरियर। सीट्स आपको इसमें सेवन सीटर का ऑप्शन दिया गया है। base model में आपको सेवन सीटर का ऑप्शन नहीं मिलेगा, कैप्टन सीट्स नहीं का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड चलते हैं अब बैठते हैं इसके सेकंड रो में। सेकंड रो से आप लुक देखेंगे कुछ इस टाइप का रहने वाला है। ये आपको रियर एसी मिल जाएगा, ये देखिए एंड इधर की साइड थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा। इसमें आपको वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन नहीं दिया गया है। आपको टू मिल जाएंगे चार्जिंग पोर्ट्स जो कि टाइप सी रहने वाले हैं। एंड लेग स्पेस की बात करूं जो कि ये देखिए काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। एंड ये देखिए आपको base model में ट्रे भी मिल जाएगी, ये इस पर आप रख के कुछ भी खा पी सकते हैं। ये देखिए base model में ही मिल रहा है आपको, जो कि टॉप मॉडल में आता है। एंड इसमें जो मैक्सिमम वेट है जो साढ़े साढ़े तीन किलो का आप ये देखिए दिया गया है यहाँ पे, साढ़े तीन किलो तक का वजन आप रख सकते हैं इसके ऊपर। एंड ये देखिए ये आपका थोड़ा इसकी मेरे को क्वालिटी थोड़ी हल्की लग रही है, बट आपको ये मिल जाएगा। हेडरेस्ट की बात करूं जो कि आपका एडजस्टेबल है, ये देखिए आप एडजस्ट कर सकते हैं चारों के चारों हेडरेस्ट आपके, बल्कि सिक्स के सिक्स आपके रियर की सीट्स के भी आप छः के छः आप एडजस्ट कर सकते हैं, ये देखिए। एंड इधर की साइड आपको लाइट मिल जाएगी, यहाँ पे कोई आपको लाइट नहीं मिलेगी। एंड दोनों साइड आपको ट्रे मिल जाएगी। ये पीछे की सीट्स में जाने का कुछ नहीं है, मैं दिखाता हूँ किस तरह आपको जाना है। थर्ड रो में जाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये देखिए कुछ नहीं करना है, बस आपको पहले तो इसको नीचे कर लीजिए, मैं इसको नीचे कर लेता हूँ। एंड then उसके बाद कुछ नहीं करना, आपको ये दिया गया है ना लीवर, इसको आपको प्रेस करना है और आपको एक बार ऐसे दबाना है, बस आप इजीली जा सकते हैं थर्ड रो में। थर्ड रो की बात करूँ जो कि दो लोग बैठने के लिए दी गई है। एंड अब जाके स्पेस दिखाता हूँ कैसा मिल जाएगा। ये मैंने सीट भी सेकंड रो की पीछे करी गई है, ये देखिए कुछ इस तरह से आपको स्पेस, तो स्पेस उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, बच्चों के लिए दी गई है, बट एमरजेंसी में आप बैठ सकते हैं। इसको थोड़ी और आगे कर लेंगे तो आपका स्पेस मिल जाएगा। एंड थर्ड रो की बात करूं जो कि आपको थर्ड रो में कंट्रोल्स मिल जाएंगे, ये देखिए आपका एसी का कंट्रोल मिल जाएगा, आप यहीं से फ़ैन स्पीड वगैरह बढ़ा सकते हैं। एंड टाइप सी का पोर्ट भी मिल जाएगा। एंड ऊपर की साइड बात करूं, ये आपको जो सीट बेल्ट दी गई है ये आपके सेकंड रो के लिए दी गई है, सेंटर पर्सन जो बैठेगा उसके लिए सीट बेल्ट का दिया गया है। एंड ऊपर की साइड आपको लाइट भी मिल जाएगी थर्ड रो में। इस साइड भी आपको एसी का वेंट मिल जाएंगे। एंड इधर आपको बॉटल स्पेस मिल जाएगा। एंड दोनों साइड आपको बॉटल स्पेस मिल जाएगा, ये देखिए। अब चलिए निकलते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एकदम, ये देखिए इस तरह आप निकल सकते हैं एंड इसमें ईजिली आप निकल जाएंगे। अब चलिए मैं दिखाता हूँ इसका बूट स्पेस। ये देखिए बूट स्पेस की बात करूं, अगर आप थर्ड रो को अगर यूज़ करेंगे तो आपका 180 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा। एंड अगर आप इसे फोल्ड कर देंगे थर्ड रो को कुछ इस तरह, ये देखिए मैंने फोल्ड कर दिया है, तो आपका बूट स्पेस जो है 579 लीटर का मिल जाएगा, जो कि इंक्रीज हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह आप थर्ड रो को एज अ बूट स्पेस भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आपका लाइक सामान वगैरह ज़्यादा है, इस तरह आप यूज़ कर सकते हैं। एंड एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ, ये मैंने फोल्ड कर दिया एंड इस साइड की मैं दिखाता हूँ एक बार फोल्ड करके, ये देखिए सेकंड रो की सीट्स हैं, वो भी मैंने फोल्ड कर दी हैं। और आप इस तरह इसे ये देखिए प्रॉपर बेड बना सकते हैं, गद्दा वगैरह डाल के सो भी सकते हैं ईजिली। ये देखिए अब चलिए बंद करते हैं और चलते हैं इसके इंजन की तरफ। इंजन की बात करूं जो कि आपको इसमें टर्बो इंजन ही मिलने वाला है base model से ही। एंड इसका बोनट काफ़ी हैवी है। ये देखिए पहले इसे फिक्स कर लेते हैं। पावर की बात करूं जो कि आपको इसमें 160 PS की पावर मिल जाएगी एंड 253 NM का टॉर्क मिल जाएगा। इंजन जो कि आपका टर्बो इंजन रहने वाला है, ये देखिए सेंटर में आप देखेंगे तो टर्बो स्मार्ट स्ट्रीम जी इंजन की बैजिंग दी गई है। एंड कुछ इस टाइप का इंजन रहने वाला है। इधर की साइड आपको बैटरी मिल जाएगी एंड सारे के सारा इंजन इस टाइप का है कुछ। सो गाइस आज की इस वीडियो में दिया था detail review all new Alcazar base variant का। अगर आप इस कार को अपना बनाना चाहते हैं, इस कार पे बेस्ट डील लेना चाहते हैं, सो गाइस नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड सो गाइस इसी के साथ वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। Till then bye bye, tata, good luck.